हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने फ़ोन से चाइनीज़ ऐप का बहिष्कार करना शुरू कर दिए हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने फ़ोन से चाइनीज़ ऐप जो BeautyPlus है उसका बहिष्कार करते हैं तो उसके प्लेस पे आपको कौन सा ऐप यूज करना चाहिए मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज शर्मा आपको मैं अपना चैनल TechTipsTak में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि जो चाइनीज ऐप BeautyPlus है उसको अगर हम रिमूव करते हैं तो उसके प्लेस पे हमको कौन सा ऐप यूज करना चाहिए, मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने अपने फ़ोन में यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर रखा है। यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐप बताने वाला हूँ जो कि ऐप आपको BeautyPlus के बदले यूज करने को मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने प्ले स्टोर में टाइप करना है B six twelve, B six twelve type करके आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर मैं इस ऐप की रिव्यू की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जो इसका स्पेस है यह पचासी एम बी का है और इसका जो डाउनलोडर्स है ये 500 मिलियन है। तो आप समझ सकते हैं कि यह भी ऐप बहुत ही अच्छा है जो कि आपको यह BeautyPlus के जगह पे यूज़ करने को मिल जाता है। इस ऐप में भी आपको BeautyPlus से अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे ऐप की। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है PicsArt, PicsArt type करके आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि इस ऐप की भी अगर मैं रिव्यू की बात करूं तो इसका जो स्पेस है यह उनचालीस एम बी का है और इसका जो डाउनलोडर्स हैं ये आपको 500 मिलियन देखने को मिल जाते हैं। यह भी ऐप आपको BeautyPlus से बहुत ही बेहतर देखने को मिल जाता है इस ऐप में फीचर्स, और यह भी बहुत ही अच्छा ऐप है। इस ऐप का भी आप यूज आसानी से कर सकते हैं BeautyPlus के जगह पे, जो कि आपको पता है कि BeautyPlus जो है एक चाइनीज ऐप है। तो उसको अगर बहिष्कार करते हैं तो आपको मैंने अभी तक दो ऐप बताया जो कि बी सिक्स ट्वेल्व और यह एक हो गया PicsArt। अब हम बात कर लेते हैं तीसरे ऐप की। तो आपको यहाँ पे टाइप करना है स्नैपसीड, स्नैपसीड टाइप करके आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अगर इस ऐप की रिव्यू की मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका भी जो स्पेस है तेईस एम बी है और इसका जो डाउनलोडर्स है ये सौ मिलियन है। तो यह भी ऐप बहुत ही अच्छा है। इस ऐप का भी आप यूज कर सकते हैं BeautyPlus के जगह पे। इसमें भी आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो अब मैं बात कर लेता हूँ चौथे ऐप की। तो चौथा ऐप जो है बहुत ही बेहतर है। आपको टाइप करना है यहाँ पे फेबी, फेबी टाइप करके सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इस ऐप की मैं बात करूँ तो यहाँ पे डाउनलोडर्स जो है इसका पाँच मिलियन है और इस ऐप में आपको कुछ भी एडिट करने की ज़रूरत नहीं होती। आप फ़ोटो को कैप्चर करिए, वो ऑटोमेटिक ब्लर हो जाता है। अगर आपको इसमें जो भी सेटिंग करना है आप पहले ही कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे चार ऐप बताया जो कि BeautyPlus Chinese App है, उसके बदले आपको यूज करना है। तो मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। पहला ऐप है बी सिक्स ट्वेल्व, दूसरा ऐप है पिक्स आर्ट और तीसरा ऐप है स्नैपसीड और चौथा ऐप आपको देखने को मिल गया फेबी। तो आप यहाँ चारों ऐप का BeautyPlus के जगह पे यूज कर सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा ऐप है और इन चारों ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जा कर के आप डायरेक्ट डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन में कौन सा चाइनीज़ ऐप है देखना और उसको डिलीट करना है तो इसके लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो बना रखा है जो कि मैं इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। से आप जा कर के देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में कौन सा ऐप चाइनीज़ है और उसको कैसे डिलीट करना है, ये सारी प्रोसेस आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बस यही एक छोटी सी जानकारी आपके साथ Share करना था। जय हिंद, जय भारत।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो जल्द से जल्द Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share करें, Like करें, Comment करें।